हेगाईज वेलकम टू एयू अव कल मैंने ऑक्सफोर्ट के बारव सब्लट वर्ड लिस्ट में से करफ्शन तक का हो गया था हम लोग कर चुके थे तो अब इससे आगे बढ़ते हैं अगर आप नए है तो फटाफट सब्सकाइब कर लो और पीछले वीडियो को देखना चाहत हदेगा आप उसको उसको उस पर क्लिक करना और वहां पहुंच आओगे तो शुरू करते हैं फटाफट से बिना समय गवाय है costly, costly ये adjective है और sentence में adjective केतर है, use होता है, counselor ये noun है और sentence में noun केतर है, use होता है, counseling ये noun है और sentence में noun केतर है, use होता है, counselor ये noun है और sentence में noun केतर है, use होता है, यहां देखिए आप counselor and counselor दोनों ही different है, दोनों में, counter, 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 argue against, मतलब, किसी दुकान, bank, आदी में एक लंबा समतल, फट्टा सा लाइल लगा रहा रहता है, जहां ग्रहाँ खड़े होते हैं, यह उसी के sense में होता है, counter use, counter, यह वावे और sentence में वाव के तरह, use होता है, counterpart, यह नावन है और sentence में noun के तरह, use होता है, countless, counter, यह adjective है और sentence में adjective के तरह, use होता है, cook, यह नावन है और sentence में noun के तरह, use होता है, courtesy, यह नावन है और sentence में noun के तरह, use होता है, craft, यह वावे और sentence में वाव के तरह, use होता है, crawl, crawl ये वर्व के तरह यूज होता है, creator श्य नावन हैav में नावन के तरह यूज होता ये नावन हैय ये नावन हैने है यूज होता है, credible ड्याँबल ये ऐजेंटीब है ये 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 यूज होता है क्रिप, क्रिप ये वर्वे और संटेंस में वर्फ के तरह यूज होता है क्रिटिक, क्रिटिक ये नावन और संटेंस में नावन के तरह यूज होता है क्राउन, क्राउन ये नावन और संटेंस में नावन के तरह यूज होता है crude, crude ये adjective है और sentence में adjective के तरह use होता है crush, crush ये verb है और sentence में verb के तरह use होता है crystal, crystal ये noun है और sentence में noun के तरह use होता है cult, cult ये noun है और adjective है तो sentence में noun और adjective के तरह use होता है कल्टिवेट कल्टिवेट ये वर्फ और संटेंस में वर्फ के तरह यूज होता है क्यूरियोसिटी ये नावने और संटेंस में नावन के तरह यूज होता है कस्टेडी ये नावने और संटेंस में नावन के तरह यूज होता है कटिंग ये नावने और संटेंस में नावन के यूज होता है Cynical यह adjective और sentence में adjective यूज होता है move करते है भाई अगली स्लाइट की दरफ अब alpha with disease start हो रहा है Damn Damn यह noun और sentence में noun के तरफ यूज होता है Damaging यह adjective और sentence में adjective के तरफ यूज होता है Gone नाउन यह नाउन हर संटेंस में नाउन केतरा यूज होता है डेब्रीज यह नाउन हर संटेंस में नाउन केतरा यूज होता है डेब्यू यह नाउन हर संटेंस में नाउन केतरा यूज होता है Decision Making ये Noun है और Sentence में Noun के तरह Use होता है Declaration ये Noun है और Sentence में Noun के तरह Use होता है Dedicated ये Adjective है और Sentence में Adjective के तरह Use होता है Dedication ये Noun है और Sentence में Noun के तरह Use होता है Did ये Noun है और Sentence में Noun के तरह Use होता है Dem ये Verve है और Sentence में Verve के तरह Use होता है Default ये Noun है और Sentence में Noun के तरह Use होता है Defect यह नावने और संटेंस में नावन के थरह यूज होता है defensive यह adjective और संटेंस में adjective के थरह यूज होता है deficiency यह नावने और संटेंस में नावन के थरह यूज होता है deficit यह नावने और संटेंस में नावन के थरह यूज होता है डिफाई ये वर्व और संटेंस में वर्व केतरा यूज होता है डेलिगेट ये नावन और संटेंस में नावन केतरा यूज होता है डेलिगेशन ये नावन और संटेंस में नावन केतरा यूज होता है delicate, delicate यह adjective है और sentence में adjective के तरह, use होता है demon, demon यह noun है और sentence में noun के तरह, use होता है denial, यह denial noun है और sentence में noun के तरह, use होता है denounce, यह verb है sentence में verb के तरह, use होता है dance, यह adjective है और sentence में adjective के तरह, use होता है Density Density यह noun और sentence में noun के तरह Use होता है Dependence यह noun और sentence में noun के तरह Use होता है तो भाई move करते हैं अगली slide के तरह Deploy यह verb verb sentence में verb के तरह Use होता है Deployment यह noun और sentence में noun के तरह यूज होता है deposit ये वर्वर संटेंस में वर्व केदर यूज होता है deprived ये वर्वर संटेंस में वर्व केदर यूज होता है deputy ये नावनर संटेंस में वर्व केदर यूज होता है Descent ये वावर संटेंस में वाव के तरह यूज होता है Descent ये नावन और संटेंस में नावन के तरह यूज होता है Designate ये वावर संटेंस में वाव के तरह यूज होता है Desirable ये अजेक्टिव है और संटेंस में अजेक्टिव के तरह यूज होता है यह नावन है और संटेंस में नावन के तरह यूज होता है डिक्स्ट्रक्टिव यह अजेक्टिव है और संटेंस में अजेक्टिव के तरह यूज होता है डिटेंस यह वावर संटेंस में वाव के तरह यूज होता है detection ये noun है और sentence में noun के था होता है detention the detention ये noun है sentence में noun के था use होता है deteriorate deteriorate ये verb है और sentence में verb के था use होता है devil devil यह noun है और sentence में noun के तरह use होता है devastate यह verb sentence में verb के तरह use होता है device यह verb sentence में verb के तरह use होता है device not device device diagnosis डागनोसीस sorry ये वर्ण संतेंस में वर्फ के थरा यूस उता है धितेक्टो ये शरण के थरा यूस होता है ये शरण के था यूस ही हितेक्टो ये ये वर्ण संह तरा है यूज होता है differentiate ये वर्वर संटेंस में वर्व के दर यूज होता है dignity ये नाउन है और संटेंस में नाउन के दर यूज होता है dilemma dilemma ये नाउन है और संटेंस में नाउन के दर यूज होता है dimension dimension ये नाउन है और संटेंस में नाउन के दर यूज होता है dimminist ये word sentence में word के तरह use होता है dip ये word sentence में word के तरह use होता है तो move करते हैं भाई अगली slide के तरफ diplomat diplomat ये nouner sentence में noun के तरह use होता है Diplomatic Diplomatic ये noun or sentence में noun कितरा Use होता है Directory Dizastrous ये adjective है और sentence में adjective कितरा Use होता है Discord ора रिस्चार्च Discharge ये वर्वर संटेंस में वर्व के तरह use होता है Disclose Disclose ये वर्वर संटेंस में वर्व के तरह use होता है Disclosure ये नावन है और संटेंस में नावन के तरह use होता है Discourse ये Discourse ये नावन है और संटेंस में नावन के तरह use होता है Discretion Discretion ये nouner sentence में noun के दर? Use होता है Discrimination Discrimination ये nouner sentence में noun के दर? Use होता है Dismissal ये nouner sentence में noun के दर? Use होता है Displace Displace ये verb sentence में verb के दर? Use होता है Disposal Disposal ये nouner sentence में noun के दर? Use होता है Dispose ये वावेर संटेंस में वाव के तरह यूज होता है Dispute ये नाउन है और वाव है तो संटेंस में नाउन और वाव के तरह यूज होता है Disrupt Disrupt ये वावेर संटेंस में वाव के तरह यूज होता है Disruption ये noun or sentence में noun के तरह use होता है Dissolve Dissolve ये verb or sentence में verb के तरह use होता है Distinction Distinction ये noun or sentence में noun के तरह use होता है Distinctive ये adjective or sentence में adjective के तरह use होता है Distort ये वावर संटेंस में वाव के तरह यूज होता है Distress ये नाउन है और ये वावर तो संटेंस में नाउन और वाव के तरह यूज होता है Disturbing ये अजेक्टिव है और संटेंस में अजेक्टिव के तरह यूज होता है devote यह वावर sentence में वाव के तरह use होता है divine यह adjective है और sentence में adjective के तरह use होता है doctrine यह noun है और sentence में noun के तरह use होता है तो move करते हैं भाई अगली slide के तरफ documentation ये नावनयर संटेंस में नावन केतर यूज होता है domain ये नावनयर संटेंस में नावन केतर यूज होता है dominance ये नावनयर संटेंस में नावन केतर यूज होता है donor ये नावनयर संटेंस में नावन केतर यूज होता है डोज ये डोज नाउन और संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है ड्रैन ये वावर संटेंस में वाव के तरह यूज होता है ड्रिफ्ट ये वावर संटेंस में वाव के तरह यूज होता है यह अजेक्टिव और संटेंस में अजेक्टिव के तरह यूज होता है डब यह वर्वर संटेंस में वर्व के तरह यूज होता है डब यह अजेक्टिव है और संटेंस में अजेक्टिव के तरह यूज होता है Dio यह nounors sentence में noun के तरह use होता है dynamic यह nounors sentence में noun के तरह use होता है तो move करते हैं अगली slide के तरफ Ego Ego यह adjective है rence में Eddy Sachsen adjective के तरह use होता है earnings earningsưng अनिंग्स यह नाउन है और संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है इज यह नाउन है और वव है तो संटेंस में नाउन और वव के तरह यूज होता है इको एको एको यह वव है और नाउन है तो संटेंस में वव और नाउन के तरह यूज होता है एकोलोजिकल, ये अजेक्टिव हर संटेंस में अजेक्टिव के तरह है, यूज होता है एजुकेटर, एजुकेटर ये नाउन हर संटेंस में नाउन के तरह है, यूज होता है एफेक्टिवनेस, ये नाउन हर संटेंस में नाउन के तरह है, यूज होता है अगू, अगू ये नाउन ये संटेंस में नाउन के तरह, यूज होता है, इलाबरेट, इलाबरेट ये अजेक्टिव ये संटेंस में अजेक्टिव के तरह, यूज होता है, इलाक्टिव ये संटेंस में अजेक्टिव के तरह, यूज होता है, इलाक्टिव ये संटेंस में एलिवेट ये वर्वेर संटेंस में वर्व के तरह यूज होता है एलिजिबल ये अजिक्टिबर संटेंस में अजिक्टिब के तरह यूज होता है एलीट ये नाउनर संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है embark, embark ये वर्वर संटेंस में वर्व के तरह यूज होता है embarrassment, ये nouner संटेंस में noun के तरह यूज होता है embassy, ये nouner संटेंस में noun के तरह यूज होता है embed, embed ये वर्वर संटेंस में वर्व के तरह यूज होता है embody, embody ये वर्वर संटेंस में वर्व के तरह यूज होता है इमजेंस यह नावन और संटेंस में नावन के तरह यूज होता है इमपिरिकल यह अजेक्टिव और संटेंस में अजेक्टिव के तरह यूज होता है इमपावर यह वावर संटेंस में वाव के तरह यूज होता है Inact ये व्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर Endeavor Endeavor यह Endeavor यह Endeavor यह noun or sentence में noun के तरह use होता है Endeavor Endless Endless यह अजेक्टिव और sentence में adjective के तरह use होता है Indoors यह वावर sentence में where कितर है यूज होता है इंडॉस्मेंट ये नावनर संटेंस में नावन कितर है यूज होता है इंडॉस्ट ये वावर संटेंस में वाव कितर है यूज होता है इंफोस्ट ये वावर संटेंस में वाव कितर है यूज होता है इंफोस्मेंट ये नावनर संटेंस में नावन कितर है यूज होता है Engagement, यह noun or sentence में noun के तरह यूज होता है Engaging, यह adjective or sentence में adjective के तरह यूज होता है Inquire, यह verb or sentence में verb के तरह यूज होता है Enrich, यह verb or sentence में verb के तरह यूज होता है Enroll, यह verb or sentence में verb के तरह यूज होता है insyou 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 यह verb sentence में verb के दरह use होता है enterprise यह nouner sentence में noun के दरह use होता है enthusiastic nouner sentence में noun के दरह use होता है Entitle ये वर्वर संटेंस में वर्व के तरह यूज होता है Entity ये नाउनर संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है Epidemic ये नाउनर संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है Equality ये नाउनर संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है Equation ये नाउनर संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है इरेक्ट ये वावर संटेंस में वाव के तरह यूज होता है एक्सिलेट ये वावर संटेंस में वाव के तरह यूज होता है इंसेंस ये नाउनर संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है Establishment यह noun or sentence में noun केतरा Use होता है Internal यह adjective है और sentence में adjective केतरा Use होता है Evacuate यह adjective है और sentence में adjective की तो यूज होता है तो move करते हैं अगली slide की तरफ exaggerate exaggerate यह verb है और sentence में वर्फ की तरफ यूज होता है excellence यह noun है और sentence में noun की तरफ यूज हिता बहुता है exceptional यह adjective है और sentence में आजर्टिब कित्रह यूज त्यक्सटीज यह नावन और आजर्टिव बिए तो संट्स making9 और च्टीव कित्रह्यूज होता है इक्स्क्लूशन पि हां यृ नावन संट्स में नावन कित्रह्यूज होता है Exclusive यह अजिद्व a J tarde कित्रह्यूज होता है exclusively ये advert sentence में adver of कितरे use होते है execute ये आर Vert sentence में.. execution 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 ये नावन सेंटेंस में noun कितरे use होते है exact ये exist ये वरर सेंटेंस में वाफ कितरे use होते है exile यह nouner sentence में noun के तरह यूज होता है exit exit यह verb sentence में वाफ के तरह यूज होता है expenditure यह nouner sentence में noun के तरह यूज होता है experimental यह adjective sentence में adjective के तरह यूज होता है expire यह verb sentence में वाफ के तरह यूज होता है एक्स्प्लिसीट यह एजेक्टिव और संटेंस में एजेक्टिव के तरह यूज होता है एक्स्प्लिस्टिटी ये एडवर्वर संटेंस में एडवर्व के तरह है यूज होता है एक्स्प्लोइटेशन ये नाउन है ये संटेंस में नाउन के तरह है यूज होता है extract में यह वर्वर Почему वर की तरहिए उसलिट जैoffिन। extremdi extremist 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 is tia noun or sentence meanings now on किता use होता है facilitate घणिःट यह वो वेर संतैंस में वो किता use होता है section यह now on a sentence में now किता use होता filthy यह now on a sentence में زहय Nうん के दरहे यूझा होता है फेड़ फेड़ वुड संट 은ंज स्टैंस में वूफ की तरह यूझा होता है फेड़ यह और संटैंस में उसा थैस फेड़ यह जचाल अजora healthy स्लाइक तरह fit, fit यह noun और sentence में noun के तरह, use होता है, favorable, यह adjective है और sentence में adjective के तरह, use होता है, fit, यह noun और sentence में noun के तरह, use होता है, feminist, यह adjective है और noun भी है, तो sentence में adjective और noun के तरह, use होता है, fiver, यह noun और sentence में noun के तरह, use होता है, fierce, fierce यह adjective है और sentence में अजेक्टिव के तरह यूज होता है फिल्मेको ये noun or sentence में noun के तरह यूज होता है फिल्टर फिल्टर ये noun है और वर्व है तो sentence में noun और वर्व के तरह यूज होता है फाया फाइन फाइन ये noun or sentence में noun के तरह यूज होता है फायाम फाया हम यह नाउनल संटेंस में नाउन के तरहे है यूज होता है फिट यह नाउन है फिट यह नाउनल संटेंस में नाउन के तरहे है यूज होता है fixture, fixture ये noun air sentence में noun के तरह है, use होता है, flaw, ये noun air sentence में noun के तरह है, use होता है, flawed, ये adjective air sentence में adjective के तरह है, use होता है, flee, flee, ये verb air sentence में verb के तरह है, use होता है, flit, flit ये noun air sentence में noun के तरह है, use होता है, फ्लिस ये नाउनर संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है फ्लेक्सिबिलिटी ये नाउनर संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है फ्लॉरिश ये वर्वर संटेंस में वर्व के तरह यूज होता है यह नाउनर संटैंस में नाउन के तरह यूज होता है फुटीज यह नाउनर संटैंस में नाउन के तरह यूज होता है फॉज यह वावर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्व यह adjective sentence में adjective के तरह यूज होता है तो move करते हैं भाहिया अगली slide की तरफ foster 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 यह verb sentence में verb के तरह यूज होता है fragile fragile यह adjective sentence में adjective के तरह यूज होता है franchise franchise यह noun your sentence में noun के तरह यूज होता है frankly यह adverb sentence में adverb के तरह यूज होता है frustrated यह adjective sentence में adjective के तरह यूज होता है frustrating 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 यह adjective sentence में adjective के तरह यूज होता है frustration यह noun your sentence में noun के तरह यूज होता है purpose function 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 have to increase我跟你講 विए और timestमậy वते हैं और औरन ये नावन में कितरह यूज वताएundo अच्छा आप में बताना कॉमेंट करके कि एक गैलन ब्रावर कितना लीटे होता है हमको आप comment box में बताना ठीक है gambling gambling ये noun और sentence में noun के तरह use होता है gathering gathering ये noun और sentence में noun के तरह use होता है gaze gaze ये noun है और वर्वी है तो sentence में noun और वर्व के तरह use होता है gear gear ये noun है और sentence में noun के तरह use होता है जेनरीक 2015 अजेञ्टिव है और सन्टेंस में अजेग्टिव के तरह यूज भता है जेन। जेंसाइड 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 ये resonates and meets noun के तरह यूज होता है glance glance यह noun है और वाव है तो sentence में noun और वाव के तरह use होता है glimpse यह nouner sentence में noun के तरह use होता है glorious यह adjective है और sentence में adjective के तरह use होता है glory यह nouner sentence में noun के तरह use होता है governance यह nouner sentence में noun के तरह use होता है grace यह nouner sentence में noun के तरह यूज होता है grasp, grasp यह वव है और नावन है तो sentence में वव और नावन के तरह है, use होता है grave, यह noun होता है, यह grave for dead person के लिए use किया जाता है, और यह grave serious, serious कोई भी situation को लेगरी serious होना, उसी की sense में होता है grave, यह adjective हो sentence में adjective के तरह, use होता है, gravity, gravity यह noun है sentence में noun के तरह, use होता है, तो move करते हैं अगली slide के तरह, grid, grid यह noun है sentence में noun के तरह, use होता है, grief, grief यह noun है sentence में noun के तरह, use होता है, green, यह वव है और noun है तो sentence में noun और वव के तरह, use होता है, grind, यह वव है sentence में वव के तरह, use होता है, ग्रिफ ग्रिफ यह noun है और यह वर्फ है दोनों है तो sentence में noun और वर्फ दोनों के तरह use होता है भाया ग्रोस ग्रोस यह adjective है और sentence में adjective के तरह use होता है अब थोड़ा color change कर लो black color ले रहता हूं guidance guidance यह noun or sentence में noun के तरह use होता है guilt यह noun or sentence में noun के तरह use होता है निल हिल यह वर्फ है यह वर्फ के तरह use होता है handful यह नाउन और संटेंस में नाउन के तरह है यूज होता है handing यह नाउन और संटेंस में नाउन के तरह है यूज होता है harassment नहीं सौरी, handy handy यह adjective है और संटेंस में handy यूज होता है harassment यह नाउन और संटेंस में नाउन के तरह है hardware hardware यह नाउन और संटेंस में नाउन के तरह, यूज होता है, हामनी, ये नाउन और संटेंस में नाउन के तरह, हामनी, हामनी ये नाउन और संटेंस में नाउन के तरह, यूज होता है, हाश, हाश ये अजेक्टिव और संटेंस में, अजेक्टिव के तरह, यूज होता है, हाविस्ट, हाविस्ट ये नाउ lub नवन कetynze में नाउन कीतर है कि युजी थे है कर सब o aud यह नाउन और संटेंस में नाउन के तरह है, use होता है, haunt, यह वर्वर संटेंस में वर्व के तरह है, use होता है, hazard, hazard यह नाउन और संटेंस में नाउन के तरह है, use होता है, heighten, heighten यह वर्वर संटेंस में वर्व के तरह है, use होता है, heritage, यह नाउन है और संटेंस में नाउन के त हाई रागी यह नाउनेर्संटैंस में नाउन के तरह हिं जो थह है थॉड़ाइ फ्रोफायल फ्रोफाइल यह एकडिमेंज तुम बाई हम लोग अगली स्राइड में मुफ करते हैं है जयाद हने लेंगे बस और पांच मिनट पांच मिनट दस मिनट उसके बाद next class में करेंगे हिंट हिंट यह नाउन है और वर्फ भी है तो sentence में नाउन और वर्फ के तरह यूज होता है होमलेंड होमलेंड यह नाउन है और sentence में नाउन के तरह यूज होता है हुक हुक यह वावर sentence में वर्फ के तरह यूज होता है हॉफ फुल यह अजेक्टिव है और sentence में अजेक्टिव के तरह यूज होता है हराइजन हराइजन यह नाउन है और संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है होन होन यह नाउन है और संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है होस्टीज यह नाउन है और संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है होस्टाइल यह अजेक्टिव और संटेंस में अजेक्टि होता है .... Humanity .... यह नाऊन संटेंस में नाऌन के थह है .. यह हमबल .... यह पॉर अजी कि ऐॉजए होता है .... यह उनड़ीब होता है........ यह नाऊनड़ीबृ यह पॉर यह पॉर अजी कि आपन। कि ऋपे पեմेसे से से पॉर याओं तब मिकित वाँ न हमें .... आइडियोलोजिकल है, यहाँ है, यह नाउनल संटेंस में नाउन केतर है, यूज होता है, इडियेट, इडियेट यह नाउनल संटेंस में नाउन केतर है, यूज होता है, इग्नरंस, इग्नरंस यह नाउनल संटेंस में नाउन केतर है, यूज होता है, इमिजरी, यह नाउनल एक्टियोर संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है, इंप्रीजनमंट ये नाउनर संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है, इंप्रीजनमंट ये नाउनर संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है, इनबिलिटी ये नाउनर संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है, इन एप floor is inadequate idea पीजेकृटिव के तरह तरह वे इन पोरियट एक्टिव के तरह वे उस意ुह एप एपुरिय soprat इन प्रोपोरित यहują कि ए test itself option हो जो करतें बिया अगली सलटी तरह incidence यह noun or sentence में noun के तरह use होता है तो थोड़ा color भी change कर लेते हैं ताकि बोर ना हो inclined यह adjective है और sentence में adjective के तरह use होता है inclusion inclusion यह noun or sentence में noun के तरह use होता है incur यह verb or sentence में verb के तरह use होता है indicator यह noun or sentence में noun के तरह use होता है indictment यह noun or sentence में noun के तरह use होता है indigenous यह adjective or sentence में adjective के तरह use होता है induce induce inducey शॉरई indicators येस वॉपर यॉपर के तर ये उज़ोटा indulge ये वॉवर संथ्रसें सेर्देके ऻॉपर के त रे इनी इता है इनी कुलुटी ये नाउनर संथी में नामिन का। यूज़ोगह था infamous. infamous , यह अजेक्टिव और संटैंस में नाउन केतर है? in fact. यह ववर संटैंस में वफ केतर है? influential. यह अजेक्टिव और संटैंस में अजेक्टिव केतर है? यूज होता है इनहेरंट ये अजेक्टिवर संटेंस में अजेक्टिव के तरह यूज होता है इनहेबिट ये नावर संटेंस में वाफ के तरह यूज होता है इनिशेट ये वावर संटेंस में वाफ के तरह यूज होता है इन्जेक्ट inject ये वर्वर संटेंस में वर्फ केतर है, use होता है, injection injection ये नाउनर संटेंस में नाउन केतर है, use होता है injustice ये नाउनर संटेंस में नाउन केतर है, use होता है inmate ये नाउनर संटेंस में नाउन केतर है, use होता है insertion ये नाउनर संटेंस में नाउन केतर है, use होता है इंसाइडर ये नाउनर संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है इंस्पेक्ट ये वावर संटेंस में वाव के तरह यूज होता है इंस्पेक्शन ये नाउनर संटेंस में नाउन के तरह यूज होता है inspiration यह noun here sentence में noun के तरह use होता है तो move करते हैं बही अगली slide के तरफ इन इस इन इस्टिंक्ट यह noun here sentence में noun के तरह use होता है institutional यह adjective हर sentence में adjective के तरह use होता है इंस्ट्रक्ट यह वावर sentence में वाव के तरह use होता है instrumental यह adjective है और sentence में adjective के तरह use होता है insufficient यह adjective हर sentence में adjective के तरह use होता है insult इंसल्ट इंसल्ट यह noun है और वाव है तो sentence में noun और वाव के तरह यूज होता है, इंटेक्ट, यह अजेक्टिवर संटेंस में अजेक्टिव के तरह है, यूज होता है, इंटेक्ट, यह अजेक्टिवर संटेंस में अजेक्टिव के तरह है, यूज होता है, इंटेग्रेट, यह अजेक्टिवर संटेंस में अजेक्टिव के तरह है, यूज ह इन्टेंसिटिटीटीटिव एजेक्टिव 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 एजेक् इंटर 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 नाउन भी यह तो sentence में adjective और noun के तरह use होता है intermediate यह adjective है और sentence में adjective के तरह use होता है intervene यह वावर sentence में वाव के तरह use होता है intervention यह noun और sentence में noun के तरह use होता है intimate intimate इंटिमेट यह एजेक्टिव है और संटेंस में अजेक्टिव के तरह यूज होता है तो आज यही तक बश और नेक्स्ट क्लास में इससे आगे एक अबवोड करेंगे तो आज के क्लास यही खतम होता है तो डॉंट फरगेट लाइक, शेयर अब सब्सक्राइब तो थैंक यह एक्टिव थी खत्राइब